फाइनली हमारे नोलिना प्लांट की केयर डन हो गई है। आज हम बात करेंगे इस नोलिना प्लांट की। इसको ponytail palm भी बोलते हैं। इसकी लीव्स पोनीटेल की तरह लहराती हुई नज़र आती हैं। हम इसके प्रॉपर रखरखाव, सनलाइट, खाद पानी की प्रॉपर बात करेंगे, प्रोपोगेशन की भी बात करेंगे। इसको एलिफेंट फुट भी बोलते हैं इस प्लांट का को। ये जो इसकी जड़ होती है, जब हम नर्सरी से लाते हैं तो एक दो इंच की होती है, लेकिन जैसे जैसे ये बड़ा होता जाता है तो इसकी जो ये जड़ होती है इसका वॉल्यूम बढ़ता रहता है और ये इसका गमला फूटने लगता है। मेरा एक दो बार फूट चुका है। फिर मेरे को धीरे धीरे gardening करते करते समझ आई तो मैंने इसकी जड़ की प्रूनिंग करके इसकी जड़ को ऊपर रख दिया, तो अब इसका ये गमला नहीं फूटता और मेरा अच्छे से चल रहा है। ये इसकी बेबी plants हैं। जब ये बीस साल पच्चीस साल पुराना हो जाता है तब इसकी साइड से इसकी जो तना होता है उसके साइड से ये निकलने शुरू हो जाते हैं। तो इससे हम इसको प्रोपोगेट करेंगे। वीडियो के एंड तक बने रहना। मैंने क्योंकि इसकी वीडियो के एंड में इसकी कटिंग की है। जब हम इसकी प्रॉपर, अभी तो मैंने इसको डन करके दिखा रही हूँ आपको, ये वाला पूरा मैंने डन कर दिया है। ये हमारा एक दूसरा नोलिना प्लांट है, इसका भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये भी बीस पच्चीस साल पुराना है। इसके ऊपर एक फ्लावर आया था जो अब सूख चुका है और उसके ऊपर की ये टहनी भी अच्छे से लुक नहीं दे रही फ्लावर के बाद। तो इसको हम कट कर देंगे बीच में से। तो जहाँ से कट करेंगे तो ये अच्छे से फुटाव ले लेगा और नई शूट्स निकल जाएंगी इसकी। इसकी मैं शॉर्ट वीडियो बाद में डालूंगी कट करते हुए की। चलिए हम अपनी केयर शुरू करते हैं, प्लांट कटिंग शुरू करते हैं। हमेशा जो भी होता है प्लांट उसकी कटिंग करते रहना चाहिए, हेल्दी रहता है। जैसे हम अपने बालों की कटिंग करते हैं तो नेल कट करते हैं, सब कुछ हम अपना रख रखाव करते हैं, ऐसी plants को भी ज़रूरत पड़ती है समय समय से प्रूनिंग, कटाई छटाई, गुड़ाई, सब चीज़ केयर मांगते रहते हैं ये। अब हम इसके खाद पानी की बात करें तो इसको जो मिट्टी होती है वेल ड्रेन्ड हम रखनी चाहिए। हमेशा plants की मिट्टी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। उसमें हम एक भाग रेत, एक भाग खाद, परलाइट, वर्मी कंपोस्ट और छोटे छोटे बजरी के टुकड़े डाल के हम अपनी सॉइल को रिच बना सकते हैं। अब जब इसकी प्लांट की सनलाइट की बात करें तो ये प्रॉपर सनलाइट में भी चल जाता है, तीस पैंतीस डिग्री के तापमान में भी चल जाता है ये। ये बहुत ही Hardy प्लांट है, लेकिन ये ओवर वाटरिंग से मरता है। जब भी आपको कभी लगे कि ये इसकी जो बल्ब है जो इसका नीचे का थोड़ा सा ढीला हो रहा है या सुकड़ रहा है तो समझ लो कुछ ना कुछ दिक्कत है इसके प्लांट में। जब भी ये मरेगा तो ओवर वाटरिंग के कारण मरता है। इसको आप चाहे दस दिन पानी ना दो तब भी ये चल जाता है।
ये देखिए नीचे से भी हम सब अच्छे से करेंगे। ये जो नीचे का पोर्शन है ऊपर वाली लीव्स के साथ मिसमैच सा हो रहा है, तो हम इसलिए इसको अच्छे से प्रॉपर कट करेंगे ताकि वो नीचे वाली शूट के साथ ऊपर वाला मैच ना करे, दोनों अलग अलग नज़र आएँ। ये देखिए एंड में जब आप इसका रिजल्ट देखेंगे तो बहुत अच्छा सा लगेगा आपको भी। ये देखो ये वाली जो है इसके ऊपर को मैच कर रही थी, साथ में टच कर रही थी, तो बिल्कुल भद्दी सी लग रही थी, अच्छा नहीं लुक दे रहा था। मैं इसको नीचे के पोर्शन को अलग से नज़र आएगा कटिंग करने के बाद और ऊपर का अलग से। ये एक ऐसा पौधा है, इसके साथ कुछ भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। अगर आप इसको घना बनाना चाहते हो तो इसके ऊपर टिप्स काट दिए दीजिए, तो दो तीन महीने में नया फुटाव ले लेगा ये ऊपर से, तो बहुत सुंदर लगे लगेगा ये। ये देखिए इस टाइप से हम इसको कर देंगे। ये देखो ये जो मैं बता रही थी ना आपको वीडियो के स्टार्ट में मैं कट करूँगी, ये देखो वही है बेबी प्लांट इसका। इसको इससे हम प्रॉपर कट करेंगे। जब हम इसको ज़मीन में लगाते हैं तो साइड से भी इसके बेबीज निकल जाते हैं, तब इससे भी ये प्रोपोगेट हो जाता है। ये देखिए हमारा डन हो गया है। कितना कचरा निकला था, देखा नीचे आपने। Thank you for watching my videos.